नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Mama and baby पर। दोस्तों, मेरे पास एक कमेंट कई बार आ चुका है कि मैम, जब बच्चा हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है तो उसके कितने दिनों के बाद हमारी डिलीवरी हो जानी चाहिए, या फिर हेड डाउन पोजीशन में आने के कितने दिनों के बाद डिलीवरी हो जाती है। तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे। वैसे मैं इस टॉपिक पे पहले वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन कमेंट अभी भी बहुत सारे आ रहे हैं तो मैं इसलिए दोबारा बना रही हूँ। सो फ्रेंड्स, नॉर्मली होता ये है कि ज़्यादातर महिलाओं को पता है कि बच्चा हेड डाउन पोजीशन में आ गया है तो इसका मतलब ये है कि हमारी नॉर्मल डिलीवरी होगी, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी के लिए यही पोजीशन सबसे बेस्ट होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जिन बच्चों का हेड नीचे नहीं आता है, यानी कि जो बच्चे हेड डाउन पोजीशन में नहीं होते हैं, cephalic position में नहीं होते हैं, उनकी नॉर्मल डिलीवरी नहीं होती है, उन बच्चों की भी नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है। इसलिए बच्चे का सर नीचे आने का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी होगी। लेकिन दोस्तों, नॉर्मली बच्चे के हेड डाउन पोजीशन को डिलीवरी का सबसे सही पोजीशन माना जाता है और सबसे सुरक्षित पोजीशन माना जाता है, क्योंकि इस पोजीशन में डिलीवरी बहुत ही आसानी से हो जाती है और सुरक्षित तरीके से हो जाती है। और दोस्तों, बच्चा हेड डाउन क्यों करता है? हेड डाउन बच्चा इसीलिए करता है क्योंकि आपके बच्चे का जो सिर होता है ना, उनके शरीर का सबसे बड़ा हिस्सा होता है। इसीलिए शरीर का सबसे बड़ा हिस्सा होने की वजह से आपके बच्चे का सर नीचे की तरफ हो जाता है और डिलीवरी भी इसी तरीके से होती है और ये बिल्कुल सुरक्षित तरीका भी है। और दोस्तों, हेड डाउन पोजीशन बच्चे का कब होता है? नॉर्मली क्या होता है कि जब आपकी प्रेगनेंसी का बत्तीसवां सप्ताह स्टार्ट हो जाता है ना, तो उस समय से लेकर छत्तीसवें सप्ताह तक, यानी कि बत्तीस से लेकर छत्तीसवें सप्ताह के बीच नॉर्मली ज़्यादातर बच्चे अपना पोजीशन चेंज कर लेते हैं, यानी कि हेड डाउन पोजीशन में आ जाते हैं, cephalic position में आ जाते हैं, डिलीवरी वाले सही पोजीशन में आ जाते हैं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कि प्रसव शुरू होने से पहले, यानी कि डिलीवरी से जस्ट पहले भी हेड डाउन पोजीशन में आ जाते हैं। लेकिन कुछ महिलाएँ जो कि प्रेगनेंसी के आठवें महीने के लास्ट में अपना अल्ट्रासाउंड करवाती हैं या फिर प्रेगनेंसी के नौवें महीने के स्टार्टिंग में अपना अल्ट्रासाउंड करवाती हैं और उनको पता चलता है कि उनका बच्चा हेड डाउन पोजीशन में नहीं है, तो वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती हैं कि मेरा बच्चा हेड डाउन पोजीशन में नहीं है तो क्या होगा, मेरी नॉर्मल डिलीवरी होगी या फिर नहीं होगी। तो चिंता मत कीजिए, बच्चे डिलीवरी से तुरंत पहले भी अपना हेड डाउन कर लेते हैं। बस आपको पॉजिटिव रहना है और जो भी आप अच्छे से खा रहे हो, पी रहे हो, एक्सरसाइज कर रहे हो, वो सब करते रहिए, तो आपका बच्चा अपने आप ही हेड डाउन पोजीशन में आएगा, डिलीवरी वाले सही पोजीशन में आएगा। क्योंकि दोस्तों, जो डिलीवरी है ना, वो एक प्राकृतिक प्रक्रिया है और जो प्राकृतिक प्रक्रिया है वो अपने आप होती है, उसमें आपको कुछ नहीं करना होता। हाँ, लेकिन आपको पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है, आपको टेंशन फ्री रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यदि आप टेंशन लेते हो तो इससे आपके शरीर में हार्मोन्स असंतुलन ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से कि आपके नॉर्मल डिलीवरी पे प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा यदि आप अच्छे से खाते पीते नहीं हो तो आपके शरीर में ताकत नहीं रहती है, आपके बच्चे के शरीर में ताकत नहीं रहती है, आपका वजन ठीक नहीं रहता है, आपके बच्चे का वजन ठीक नहीं रहता है। इसलिए खाना पीना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आपका एक्टिव रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप एक्टिव रहोगे, अपने घर के काम काज करोगे, एक्सरसाइज करोगे, तो इससे भी आपका बच्चा सही पोजीशन में आता है, आपके शरीर का सही विकास होता है, आपके बच्चे के शरीर का सही विकास होता है। इसलिए आपको अपनी तरफ से भी कोई कमी नहीं छोड़नी है जिससे कि आपको या फिर आपके बच्चे को कोई परेशानी हो। बाकी दोस्तों, कुछ महिलाओं का कमेंट आता है कि हमने अपना सेकंड अल्ट्रासाउंड करवाया जो कि नॉर्मली आप पाँचवें महीने में करवाते हो, तो कुछ बच्चे उस समय भी हेड डाउन पोजीशन में नज़र आते हैं। तो देखिए, उस समय बच्चा घूमता रहता है तो उस समय आपको टेंशन नहीं लेना, क्योंकि बच्चे ने हेड डाउन कर लिया है तो उसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आपका बच्चा बर्थ कैनाल की ओर बिल्कुल फिक्स हो गया है। हेड डाउन करने में और बच्चे का बर्थ कैनाल में फिक्स होने में काफ़ी ज़्यादा अंतर होता है। इसलिए बच्चे ने यदि पहले भी हेड डाउन कर लिया है तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, इससे आपको या फिर आपके बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन जब आपकी प्रेगनेंसी का नौवां महीना स्टार्ट हो जाता है तो आपको पता ही है कि प्रेगनेंसी के नौवें महीने में बच्चे की डिलीवरी होती है, फोर्टी वीक तक बच्चे की डिलीवरी हो जाती है। तो इस समय जब आपका बच्चा हेड डाउन पोजीशन में आ जाता है तो धीरे धीरे करके डिलीवरी की प्रक्रिया शुरू होती है। और शुरू कैसे होती है कि आपका बच्चा धीरे धीरे करके बर्थ कैनाल की ओर अपना सिर नीचे करता है, यानी कि pelvic bone में आके फिक्स हो जाता है। जब pelvic bone में फिक्स हो जाता है तो उस समय आपके बच्चे का पोजीशन बिल्कुल भी चेंज नहीं होता है, क्योंकि इस समय आपका बच्चा नीचे बिल्कुल फिक्स हो चुका होता है और वो डिलीवरी के लिए बिल्कुल तैयार रहता है। और जब आपका बच्चा pelvic bone में फिक्स हो जाता है ना, तो क्या होता है कि आपका बच्चा अपने सिर से गर्भाशय ग्रीवा पर यानी कि सर्वेक्स पर दबाव बनाता है। और जब सर्वेक्स पर दबाव बनाता है तो धीरे धीरे सर्वेक्स फैलना शुरू हो जाता है और बच्चे के सर से दबाव बनाने से कुछ हार्मोन्स भी रिलीज होते हैं जो कि माँ के गर्भाशय के लिए ज़रूरी हैं, नॉर्मल डिलीवरी के लिए बहुत ज़रूरी हैं। मतलब ये है कि जब आपका बच्चा अपने सर से सर्वेक्स पर दबाव बनाता है तो उस समय डिलीवरी की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। जो भी डिलीवरी के हार्मोन्स होते हैं वो उत्पन्न होना शुरू हो जाते हैं। जो भी नॉर्मल डिलीवरी के लक्षण होते हैं वो आपको दिखना स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि आपको बहुत ज़्यादा यूरिन आता है, आपका पेट नीचे की तरफ से उभरा हुआ नज़र आता है, ऊपर की तरफ से खाली हो जाता है। इसके अलावा बहुत ही बड़ा पहचान है कि आपका बच्चा अपने सर से दबाव बना रहा है, वो पता है क्या है, वो है आपका म्यूकस प्लग बाहर आना। क्योंकि जब आपका बच्चा सर्वेक्स पे अपने सर से दबाव बनाता है ना, तो नॉर्मली आपका म्यूकस प्लग बाहर आने लग जाता है और म्यूकस प्लग नॉर्मली डिलीवरी के कुछ दिन पहले ही बाहर आता है। तो ये एक बहुत बड़ा पहचान है कि आपका बच्चा अपने सर से दबाव बना रहा है और आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो इस टाइप का होता है ये, वाइट डिस्चार्ज से थोड़ा अलग होता है। तो आप खुद ही समझ जाना जब आपकी प्रेगनेंसी का नौ महीना शुरू हो गया है और उसके बाद आपके वजाइना से कुछ अलग टाइप का डिस्चार्ज हो रहा है जो कि ब्लडी डिस्चार्ज होता है, ब्लड लगा हुआ डिस्चार्ज होता है, तो वो म्यूकस प्लग है। तो आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकती हैं कि हाँ, मेरे बच्चे ने हेड डाउन कर लिया है और अपने सर से दबाव बनाना शुरू कर दिया है।
मेरा बच्चा pelvic bone में आके फिक्स होना शुरू हो गया है। तो फिर आप निश्चित हो जाइए और आराम से अपनी प्रेगनेंसी को एंजॉय कीजिए। बाकी दोस्तों देखिए, आपका सवाल कि हेड डाउन होने की कितने दिनों के बाद तक डिलीवरी हो जानी चाहिए, तो देखिए इसका कोई निश्चित समय नहीं है कि हेड डाउन होने के कितने दिनों के बाद आपकी डिलीवरी हो जाएगी। लेकिन जब आपकी प्रेगनेंसी का नौवां महीना शुरू हो गया है और आपको पता है कि प्रेगनेंसी नौ महीने की होती है, तो अपने ड्यू डेट तक वेट करें, यानी कि फोर्टी वीक तक वेट करें। और बहुत सारे बच्चे फोर्टी टू वीक तक होते हैं, यानी कि नॉर्मल डिलीवरी होने का जो समय होता है वो बयालीसवें सप्ताह तक होता है। कम से कम आप अपने ड्यू डेट तक यानी कि चालीसवें सप्ताह तक वेट कीजिए। अगर उस समय तक आपको लेबर पेन नहीं आ रहा है या फिर आपके पानी की थैली नहीं फट रही है, आपको नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो रही है, तो फिर आपको अपने डॉक्टर से बात करना चाहिए। इसलिए दोस्तों, जो आपका बच्चा गर्भ में पूरी तरीके से परिपक्व हो जाता है, बाहर आने के लिए बिल्कुल तैयार रहता है, तो वो अपने आप ही बाहर आता है, अपने आप ही अपने सिर से दबाव बनाता है, अपने आप ही आपकी नॉर्मल डिलीवरी होती है। इसमें आपको कुछ भी नहीं करना होता, इसे टेंशन मत लीजिए और अपने ड्यू डेट तक वेट कीजिए। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, नमस्ते, टेक केयर।